Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS Application Development के अंदर वो है किस तरीके से हमने Stretchy Header जो है वो इम्प्लीमेंट करना है। और इस बार जो हम, अ, यूआई एलिमेंट यूज़ करेंगे Stretchy Header के लिए वो हम करेंगे CollectionView। तो चलिए मेरे पास यहाँ पे एक लाइव रनिंग एग्जांपल है, पहले मैं आपको इसकी वर्किंग बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी और सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपने iOS devices के लिए Xcode के अंदर स्विफ्ट लैंग्वेज की हेल्प के साथ डेवलप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक, अ, जो वेब सीरीज़ OTT platform पे चल रही हैं उन्हीं के रिलेटेड एक एप्लीकेशन का जो डिज़ाइन है वो यहाँ पे रेडी किया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने डेटा को ग्रिड की फॉर्म के अंदर, अ, दो कॉलम्स पर रो इस तरीके से डिस्प्ले किया हुआ है with the help of CollectionView। आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ऊपर आप देख सकते हैं मैंने एक हेडर लगाया हुआ है और इस हेडर को मैंने स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो दिया हुआ है। तो ये बेसिकली काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के अंदर आपने देखा होगा इस तरीके का इफेक्ट हेडर्स के अंदर। तो जैसे ही मैं इस एप्लीकेशन के अंदर, अ, लेआउट को नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ तो आप देख सकते हैं किस तरीके से मेरा जो हेडर है वो उसकी जो इमेज है वो स्ट्रेच हो रही है। तो यही है हमारी आज की एग्जाम्पल कि जो हमारा हेडर है वो स्ट्रेची होना चाहिए CollectionView के अंदर। अगर मैं इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करता हूं तो बिल्कुल परफेक्टली ये स्क्रॉल हो रहा है और डेटा भी परफेक्टली जो है वो डिस्प्ले हो पा रहा है CollectionView के अंदर। मगर ऊपर अगर मैं इसको नीचे की तरफ स्ट्रेच करने की कोशिश करूं तो मेरा हेडर जो है वो बिल्कुल परफेक्टली जो है वो यहाँ पे, अ, स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो, अ, प्रोड्यूस कर रहा है। तो यही है हमारी आज की एग्जाम्पल। तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी प्रैक्टिकली वर्किंग आज की एग्जाम्पल की। अब हम देखेंगे थ्योरी के रिलेटेड थोड़ी सी इंफॉर्मेशन जो आपके लिए जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम्पल को डेवलप करने से पहले। तो सबसे पहले है Stretchy Header। तो ये बेसिकली कॉमन यूआई एलिमेंट्स के अंदर हमने देखा होगा काफ़ी सारी एप्लीकेशंस के अंदर, वो चाहे twitter हो, चाहे facebook हो, चाहे स्पॉटिफाई हो, तो हेडर के अंदर जो विजुअल फ्लेयर वाला इफेक्ट है वो मोस्टली आपने एप्लीकेशंस के अंदर देखा होगा और उसी को हम इम्प्लीमेंट करना आज की एग्जांपल के अंदर जो है वो लर्न करेंगे। और अगर बात करें CollectionView की, तो iOS के अंदर एक बिल्ट इन क्लास है जिसका नेम है UICollectionView, जिसको डिज़ाइन किया गया है ताकि आप मैनेज कर पाएँ ordered collection of data items को और उन्हें प्रेजेंट कर पाएँ with the help of customizable layout. और ये एक काफ़ी फ्लेक्सिबल वे प्रोवाइड करता है ताकि आप कंटेंट को अच्छे वे के साथ जो है वो यूज़र को प्रेजेंट कर पाएँ। जिस तरीके से आपका टेबल व्यू वर्क करता है सेम उसी वे के साथ जो CollectionView है वो भी वर्क करता है, मगर इसमें आपको सप्लीमेंट्री व्यूज़ जो हैं वो एक्स्ट्रा मिलते हैं और आप कस्टमाइज लेआउट को यूज़ कर सकते हैं। और इन केस आप कहीं पे भी ग्रिड लेआउट को यूज़ करना चाहते हैं iOS application के अंदर, तो CollectionView है जो है वो सबसे बढ़िया जो है यूआई एलिमेंट है ग्रिड लेआउट या फिर कस्टम लेआउट को यूज़ करने के लिए। और इस एग्जांपल के अंदर क्योंकि हमने सेक्शन हेडर को यूज़ किया है तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए हमने एक क्लास का जो हेल्प है वो ली है, जो कि है UI collection reusable view. तो इसी की हेल्प के साथ आप फुटर और हेडर को डिस्प्ले करवा सकते हैं CollectionView के अंदर। और इस एग्जाम्पल के अंदर क्योंकि हमने देख सकते हैं किस तरीके से हमने स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो प्रोड्यूस किया है, तो वो बेसिकली हमने UICollectionView flow layout वाली जो क्लास है उसका जो बिहेवियर है उसको हमने चेंज किया है, कस्टमाइज़ किया है, उसको एक्सटेंड करके। कहने का मतलब हमें एक सब क्लास जो है वो इम्प्लीमेंट करनी पड़ेगी जिसकी सुपर क्लास होगी UICollectionView flow layout. तो चलिए फ्रेंड्स, ये थी थ्योरी के रिलेटेड थोड़ी सी इंफॉर्मेशन इस एग्जाम्पल के रिलेटेड। अब हम देखेंगे कि प्रैक्टिकली ये एग्जाम्पल हमने कैसे इम्प्लीमेंट करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस पूरे प्रोजेक्ट को मैं क्लोज कर देता हूँ। एक नए प्रोजेक्ट के साथ हम जो है वो बिगिनिंग से जो है इसकी डेवलपमेंट शुरू करेंगे। यहाँ से फाइल न्यू प्रोजेक्ट XCode के अंदर सिंगल व्यू ऐप को डेवलप करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज की एग्जांपल का जो नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं। मैं अपने अकॉर्डिंगली इस तरीके से जो एक नेम है एप्लीकेशन का वो रख रहा हूँ। तो बाकी सेटिंग्स आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल को इम्प्लीमेंट करने के लिए वो हम करेंगे स्विफ्ट। और चलिए नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक जो फोल्डर है वो क्रिएट कर लेना है ताकि आज की एग्जांपल का जो सारा सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैं एक फोल्डर इस तरीके से जो है वो क्रिएट कर रहा हूँ।
और इस फोल्डर के अंदर पूरे का पूरा प्रोजेक्ट जो है वो मैं क्रिएट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेरा प्रोजेक्ट है वो क्रिएट हो चुका है। अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो यहाँ पे मैंने जो स्विफ्ट का वर्जन यूज़ किया है वो है 5, और अगर बात करें XCode की तो वो है मेरे पास 10.2.1। अगर आपके पास इससे भी हायर वर्जन है तब भी आप इस एग्जाम्पल को इसी तरीके से जो है वो डेवलप कर पाएंगे। और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर। तो फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और इन केस कहीं पे भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं या फिर हमें यूट्यूब की वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे आपकी जो क्वेरी है, उसका जो रिस्पांस है, जो रिप्लाई है, उसका जो सोल्यूशन है वो जितनी जल्दी हो सके हम दे पाएँ। फ्रेंड्स इस एग्जांपल के लिए मेन डोर स्टोरी बोर्ड में चलते हैं। तो आप ओरिजिनल एग्जांपल के अंदर देख सकते हैं हमने काफ़ी सारी जो इमेजेस हैं वो यूज़ की हैं जो कि वेब सीरीज़ के रिलेटेड हैं। आप इन्हें किसी भी वेबसाइट से या फिर गूगल से सर्च करके जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैंने पहले से ही जो है वो यहाँ पे डाउनलोड करके रखी हुई है काफ़ी सारी इमेजेस, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे मेरे पास एक फ़ोल्डर जो है वो मैंने क्रिएट करके रखा हुआ है पहले से ही, तो मैं इसको एक बार ओपन करता हूँ। तो आपने करना क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी इमेजेस जो है वो मैंने जेपीजी फॉर्मेट में ली हुई हैं और डायमेंशन, विड्थ और हाइट जो है इमेजेस की कोई भी हो सकती है, आप किसी भी डायमेंशन की इमेजेस जो हैं वो ले सकते हैं। आपने इन सारी इमेजेस को इस असेस्ड फोल्डर के अंदर इस ऐप आइकॉन के नीचे आपने ड्रैग एंड ड्रॉप करना है with the help of mouse. तो मैं सारी इमेजेस को इस तरीके से पहले सिलेक्ट कर लेता हूँ और इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ अपने प्रोजेक्ट के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी की सारी जो इमेजेस हैं वो प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो इंपोर्ट हो चुकी हैं। अब हमने इस एग्जाम्पल का जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है उसको रेडी करना है, तो उसके लिए मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं। तो सबसे पहला जो यूआई एलिमेंट हम यूज़ करेंगे वो करेंगे UICollectionview. तो ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ कलेक्शन, और जैसे ही मैंने कलेक्शन सर्च किया आप देख सकते हैं काफ़ी सारे एलिमेंट्स जो हैं वो यहाँ पे निकल के आए हैं। मैंने पहला UICollectionview वाला जो एलिमेंट है इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है।
स्टोरी बोर्ड के ऊपर। अब हमने इस CollectionView के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई करने हैं, तो मैं इस ऐड न्यू कंस्ट्रेंट्स आइकॉन पे क्लिक करता हूँ और ऊपर मैंने सबसे पहले यहाँ पे व्यू सिलेक्ट करना है और यहाँ पे मैंने ज़ीरो, लीडिंग भी ज़ीरो, ट्रेलिंग ज़ीरो और यहाँ पे जो बॉटम है इसको भी जो है ज़ीरो यहाँ पे स्पेसिफाई करना है और इसे ऐड करना है एज ए कंस्ट्रेंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आ, मेरे सारे जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो ऐड हो चुके हैं। यहाँ पे आप प्रॉपरली देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब हमने करना क्या है, अब हमने आ, आ, सेल का जो साइज़ है वो स्पेसिफाई करना है। तो CollectionView को सिलेक्ट करेंगे, आ, यहाँ पे आ, CollectionView को मैंने सिलेक्ट किया और ऊपर हम यहाँ पे सेल का जो साइज़ है वो प्रोवाइड करेंगे 200 बाय 200 और नीचे जो मिनिमम स्पेसिंग है वो हमने करनी है 5 लाइंस के लिए 5 और सेक्शन इंसेट टॉप पे 2 करेंगे, बॉटम पे 0, लेफ्ट पे 2, राइट पे 2। तो इस तरीके की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपने कर देनी है। अब हमने यहाँ पे एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और हमारी सबसे इम्पॉर्टेंट जो ऑप्शन है सेक्शन इन हेडर, इसको आपने अनेबल करना है ताकि एक सेक्शन जो है हेडर का जो है वो बन पाए। अब हमने साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और हेडर का जो साइज़ है वो भी यहाँ पे स्पेसिफाई करना है 414 और इसकी जो हाइट है वो आपने करनी है 250। तो इस तरीके की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो आपने कर देनी है। अब हमने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक इमेज व्यू को जो है ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इस सेक्शन हेडर के अंदर और इसकी भी जो विड्थ है वो आपने देनी है 414 और हाइट आपने देनी है 250 और इसको अलाइन करना है बिल्कुल सेंटर में। तो इसको मैं अलाइन कर देता हूँ सेंटर में। अब एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाने के बाद आपने जो इमेज का यहाँ पे मेंशन करना है वो आपने मेंशन करना है बैनर। तो चलिए इमेज हमारी जो है वो यहाँ पे लग चुकी है। अब हमने इसका जो कंटेंट मोड है वो करना है एस्पेक्ट फिल। तो कंटेंट मोड हमने एस्पेक्ट फिल कर दिया है। अब आ, हम जो इस आ, इमेज का जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो अप्लाई कर देते हैं। तो यहाँ से ऐड न्यू कंस्ट्रेंट्स आइकॉन पे क्लिक करते हैं और चारों साइडों पे इसको आपने इस तरीके से माउस की हेल्प के साथ क्लिक करके हाईलाइट करना है और यहाँ पे ऐड करना है एज ए कंस्ट्रेंट। तो चलिए आगे अब हमने क्या करना है, अब हमने इस CollectionView सेल के अंदर एक इमेज और एक लेबल जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। आप देख सकते हैं मैंने एक इमेज और एक लेबल जो है वो इस तरीके से डिस्प्ले करवाया हुआ है। तो चलिए ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू यहाँ पे हम एक इमेज व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं यहाँ पे।
और इस इमेज व्यू का जो साइज़ है उसकी विड्थ जो है वो हम करेंगे 180 और जो हाइट है वो आपने करनी है 150 और इसको आपने प्रॉपरली यहाँ पे प्लेस करना है और एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के थ्रू एक इमेज जो है वो यहाँ पे लगा के देख लेनी है और इसकी भी जो कंटेंट मोड प्रॉपर्टी है उसको आपने करना है एस्पेक्ट फिल। अब आपने ऑब्जेक्ट लाइब्रेरी के थ्रू एक लेबल जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने इस CollectionView सेल के अंदर और इसका भी जो साइज़ है विड्थ इंक्रीज़ कर देते हैं, इसको अलाइन कर देते हैं सेंटर में, फॉन्ट 15 कर देते हैं और यहाँ से इसका जो स्टाइल है वो मैं बोल्ड कर देता हूँ। कलर आप कोई भी रख सकते हैं और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अपनी जो भी वेब सीरीज़ है उसका नेम। तो चलिए यहाँ पे जो मेरा सेल है वो भी बन चुका है। अब हमने इस इमेज और इस लेबल के ऊपर जो कंस्ट्रेंट्स है वो अप्लाई करने हैं। तो मैं पहले इस इमेज को सिलेक्ट करूँगा, ऐड न्यू कंस्ट्रेंट्स आइकॉन पे क्लिक करूँगा, कंस्ट्रेंट्स टू मार्जिन वाले जो चेक बॉक्स है इसको अनचेक करूँगा और टॉप पे 10, लीडिंग 10, ट्रेलिंग 10 और यहाँ पे जो हाइट है वो स्पेसिफाई करके इसको add as a constraint apply करूँगा। अब मैं इस लेबल को सिलेक्ट करूँगा, ऐड न्यू कंस्ट्रेंट्स, फिर से उसी तरीके से चेक बॉक्स को अनचेक करेंगे, 10 10 10 और यहाँ पे जो हाइट है वो मेंशन करके इसको ऐड एज ए कंस्ट्रेंट्स जो है वो अप्लाई करेंगे। अब हमने इस CollectionView सेल को सिलेक्ट करना है और इसके जो आइडेंटिफायर का नेम है वो यहाँ पे कोई भी आप नेम एंटर कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे सेल लिया तो जो नेम यहाँ पे एंटर करेंगे वो सेम नेम आपको कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। चलिए अब हमने आ, इस कलेक्शन रीयूजेबल व्यू को भी सिलेक्ट करना है और यहाँ पे जो इसका आइडेंटिफायर का नेम है वो आपने लेना है हेडर व्यू। और अब अब दोनों के जो आइडेंटिफायर है वो हमने सेट कर दिए हैं। अब CollectionView का जो डेलीगेट एंड डेटा सोर्स है उसको भी हम सेट करेंगे। तो उसके लिए CollectionView को सिलेक्ट करते हैं, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए उसे ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इस तरीके से। सबसे पहले डेटा सोर्स और फिर से इसी तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप, और अब हम सिलेक्ट करेंगे डेलीगेट। अब हमारे पास डेटा सोर्स एंड डेलीगेट जो है वो सेट हो चुके हैं। अब हमने आ, इस आ, दोनों इमेजेस, चाहे वो हेडर हो चाहे वो सेल के अंदर इमेज हो या फिर लेबल हो, इन सभी का जो आईबी आउटलेट है वो इनकी रिस्पेक्टिव क्लासेस के अंदर जो है वो हमने क्रिएट करना है। तो उसके लिए मैं दो क्लासेस ऐड करूँगा यहाँ पे। सबसे पहले new file, Cocoa touch class, next पे क्लिक करेंगे। अब आपने जो सुपर क्लास यूज़ करनी है वो करनी है UICollectionview cell class, और ऊपर जो क्लास का नेम है वो आप कोई भी दे सकते हैं।
तो सुपर क्लास बड़े ध्यान से आपने नीचे यहाँ पे स्पेसिफाई करनी है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको क्रिएट करेंगे। अब एक और क्लास यहाँ पे ऐड करते हैं, कोकोआ टच क्लास। अब हम जो सुपर क्लास यूज़ करेंगे वो करेंगे यूआई कलेक्शन रीयूजेबल व्यू, और ऊपर हम जो क्लास का नेम है वो कोई भी रख सकते हैं। तो मैं इस तरीके से एक नेम जो है वो रख रहा हूँ, CollectionView, और चलिए इसको नेक्स्ट पे क्लिक करके क्रिएट कर देते हैं। दोनों जो आ, हमारी कस्टम क्लासेस हैं वो बन चुकी हैं। अब हमने इनको रिस्पेक्टिव कंपोनेंट के साथ कनेक्ट करना है, तो उसके लिए मेन डॉट स्टोरी बोर्ड में चलते हैं और सबसे पहले इस सेल को सिलेक्ट करते हैं, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर चलते हैं और यहाँ पे क्लास का जो नेम है वो लिखने की कोशिश करते हैं, माई CollectionView सेल, और एंटर प्रेस करना है। अब आपने इस कलेक्शन रीयूजेबल व्यू को सिलेक्ट करना है, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर में जाना है और यहाँ पे भी जो क्लास है वो कनेक्ट करनी है। तो चलिए क्लास की जो कनेक्टिविटी है कस्टम क्लासेस की वो हो चुकी है। अब हमने इन दो क्लासेस, चाहे वो माई CollectionView सेल हो या फिर Stretchy Header CollectionView हो, इन दोनों में हमने आईबी आउटलेट्स जो हैं वो क्रिएट करने हैं। तो अब हम सीखेंगे कैसे हमने आईबी आउटलेट्स को जो है वो क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स, आईबी आउटलेट्स क्रिएट करने के लिए मैं अपना जो फेवरेट मेथड है असिस्टेंट एडिटर की हेल्प के साथ वही यूज़ करूँगा। तो चलिए मेरे माउस का कर्सर देखिए, ये जो सर्कल दो ज्वाइन किए हुए हैं ये बेसिकली असिस्टेंट एडिटर है, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। साइड वाले पैनल्स को मैं हाइड कर देता हूं ताकि आप क्लियरली आईबी आउटलेट्स कैसे क्रिएट करते हैं उनको देख पाएँ। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जो व्यू कंट्रोलर है वो ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे हम जो अपने CollectionView का आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी स्पेस दे देता हूँ, CollectionView को सिलेक्ट करता हूँ, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और यहाँ पे लिखूँगा माई CollectionView और इसे कनेक्ट कर देते हैं। तो चलिए अब हम ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल के थ्रू अपनी जो Stretchy Header CollectionView वाली फाइल है इसको ओपन करते हैं और इसके अंदर अब हम जो अपना यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हेडर, इसका जो आ, एक आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करेंगे। तो मैं पहले इस बैनर वाली इमेज को सिलेक्ट करता हूँ, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा और यहाँ पे लिखूँगा माई स्ट्रेची इमेज और इसे भी जो है कनेक्ट कर देते हैं।
अब हमने मैनुअल की जगह पे आ, फिर से ओपन करनी है माई CollectionView सेल क्लास और इसके अंदर अब हम सेल की इमेज और लेबल का जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करेंगे। पहले इमेज को सिलेक्ट करेंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे इसे, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए यहाँ पे लिखेंगे माई इमेज व्यू और इसे कनेक्ट कर देते हैं। और अब इस लेबल को सिलेक्ट करेंगे और इसी तरीके से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप और यहाँ पे लिखेंगे माई लेबल व्यू और इसे भी जो है कनेक्ट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे जो आईबी आउटलेट्स हैं वो क्रिएट हो चुके हैं। अब हमने फिर से स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर जाना है, साइड वाले पैनल्स को अनहाइड करना है और एक बार इसको मैं जो है सेव कर देता हूँ सभी फाइल्स को, ताकि कोडिंग के वक्त जो मॉडिफिकेशन है वो रिफ्लेक्ट कर पाए। अब हमने इस CollectionView का जो डेलीगेट एंड डेटा सोर्स है वो सेट करना है, तो उसके लिए इस CollectionView को सिलेक्ट करेंगे, कीबोर्ड पे कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। यहाँ पे हमने पहले ही जो है डेटा सोर्स और डेलीगेट जो है वो सेट कर दिए हैं। तो चलिए आगे फर्दर चलते हैं। अब आप ओरिजिनल एग्जांपल के अंदर देख पा रहे हैं हमने किस तरीके से वेब सीरीज़ के रिलेटेड जो डेटा है उसको डिस्प्ले करवाया हुआ है CollectionView के अंदर। तो डेटा CollectionView के अंदर डिस्प्ले करवाने के लिए उसे एज ए डेटा सोर्स हमें कहीं पे जो है स्टोर करके रखना पड़ेगा। तो स्टोरेज के लिए या फिर डेटा सोर्स को क्रिएट करने के लिए मैं एक यूज़र डिफाइंड एरे जो है वो क्रिएट करूँगा। तो उसके लिए मैं नई फाइल यहाँ पे ऐड करता हूँ, स्विफ्ट फाइल होगी। फाइल का नेम आप कोई भी रख सकते हैं, मैं अपने अकॉर्डिंगली वेब सीरीज़ डेटा इस तरीके की जो फाइल का नेम है वो रख के क्रिएट कर रहा हूँ इस फाइल को प्रोजेक्ट के अंदर। अब मैं यहाँ पे क्लास क्रिएट करूँगा जो कि है यूज़र डिफाइंड क्लास, और इसमें दो डेटा Members होंगे। एक होगा वेब सीरीज़ नेम को स्टोर करवाने के लिए स्ट्रिंग टाइप का डेटा, और एक होगा वेब सीरीज़ की इमेज को स्टोर करवाने के लिए वो भी स्ट्रिंग टाइप का डेटा। एक इनिशियलाइज़र यूज़ करेंगे यहाँ पे, डब्ल्यू नेम, इसको भी मैं लेता हूँ स्ट्रिंग टाइप का, डब्ल्यू इमेज इसको भी मैं लूँगा स्ट्रिंग टाइप का। अब हमने एक्चुअल वेरिएबल्स को इन इन पैरामीटर के साथ जो है रिप्लेस करेंगे। चलिए डेटा हमने यहाँ पे इस तरीके से जो है ऐड कर दिया है, असाइन कर दिया है। अब मेरे पास जो यूज़र डिफाइंड जो क्लास है वो बिल्कुल रेडी है। तो चलिए आगे फर्दर कोडिंग करते हैं। तो उसके लिए मैं व्यू कंट्रोलर डॉट स्विफ्ट फाइल के अंदर चलता हूँ और यहाँ पे अब हम एक एरे जो है वो क्रिएट करेंगे। तो एरे क्रिएट मैं इस तरीके से करता हूँ। किस टाइप की एरे होगी, वेब सीरीज डेटा टाइप की एरे होगी जो क्लास हमने क्रिएट की थी। अब इस कमेंट वाली लाइन को डिलीट कर देते हैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। और इस ब्लैंक एरे के अंदर डेटा को अपेंड करने के लिए मैं अलग अलग से एक मेथड जो है वो क्रिएट करूँगा और उसमें एक ऑब्जेक्ट आपको क्रिएट करना बताऊंगा। बाकी ऑब्जेक्ट्स आपने खुद क्रिएट करने हैं। बड़ा ही सिंपल वे है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्राइवेट फंक्शन फिल डेटा और अब हमने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है वेब सीरीज़ वन और वेब सीरीज़ डेटा टाइप की जो आ, क्लास थी उसको उसका इनिशियलाइज़र कॉल करेंगे। यहाँ पे इमेज का नेम और प्रॉपर नेम जो है वो पास करेंगे और इसको web series list dot append के थ्रू ऐड करेंगे एरे के अंदर। तो चलिए मैं यहाँ पे पहली वेब सीरीज़ का जो नेम है वो लिख देता हूँ आश्रम, और इसमें जो इमेज का नेम है वो भी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ विदाउट एक्सटेंशन। और यहाँ पे मैं आपको इमेज भी दिखा देता हूँ किस तरीके से मैंने ये वाली इमेज जो है वो यूज़ की है। आप देख सकते हैं जो स्पेलिंग यहाँ पे है, चाहे वो स्मॉल लेटर में है तो स्मॉल लेटर में लिखने पड़ेंगे, अगर कैपिटल में है तो कैपिटल में लिखने पड़ेंगे विदाउट एक्सटेंशन। तो पहला ऑब्जेक्ट एक इमेज के लिए मैंने आपको क्रिएट करना बता दिया है, बाकी जो है वो आपने खुद क्रिएट करना है। तो मैंने कोडिंग जो है वो पहले से कर रखी है ताकि थोड़ा सा टाइम जो है वो यहाँ पे सेव हो पाए। तो चलिए उस कोडिंग को कॉपी पेस्ट करते हैं यहाँ पे। तो तो चलिए फ्रेंड्स, मैंने कोडिंग कॉपी कर ली है और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं कमांड we के थ्रू। तो अब आप देख सकते हैं किस तरीके से मैंने वेब सीरीज़ वन से लेके वेब सीरीज़ थर्टीन तक सभी ऑब्जेक्ट्स को वन बाय वन क्रिएट किया है और उनको अपेंड किया है इस वेब सीरीज लिस्ट के अंदर। तो मेरा जो फिल डेटा मेथड है वो बिल्कुल रेडी है। अब हमने इस फिल डेटा मेथड को कॉल करना है व्यू डिड लोड के अंदर, ताकि जैसे ही आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो view did load automatically execute होगा और फिल डेटा भी ऑटोमेटिकली यहाँ से एग्जीक्यूट हो जाएगा और सारे का सारा डेटा जो है वो हमारे CollectionView के अंदर यूज़ करने के लिए वेब सीरीज़ में बिल्कुल रेडी होगा। चलिए अब हमने फर्दर जो कोडिंग करनी है वो करनी है। एक हमने फ्लो लेआउट वाला जो क्लास है वो यहाँ पे क्रिएट करेंगे ताकि बिहेवियर जो है CollectionView का उसमें जो हेडर है उसको स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो हम दे पाएँ। तो उसके लिए यहाँ पे ऐड करते हैं न्यू फाइल और ये कोकोआ टच क्लास होगी और इसकी जो सुपर क्लास है वो हम यूज़ करेंगे UICollectionview flow layout और ऊपर जो क्लास का नेम है वो आप अपने अकॉर्डिंगली जो है वो रख सकते हैं। मैं यहाँ पे रख देता हूँ फ्लो my CollectionView flow layout, इसको, नेक्स्ट पे क्लिक करके इसको क्रिएट कर देते हैं। और इस, आ, जो हमने यहाँ पे एक सब क्लास डिफाइन की है, इसके अंदर दो मेथड्स जो हैं वो हम ओवरराइड करेंगे। तो सबसे पहला मेथड जो हम ओवरराइड करेंगे वो हम करेंगे लेआउट एट्रीब्यूट्स फॉर एलिमेंट्स, और इस तरीके का मेथड जो है वो हम ओवरराइड करेंगे और इसमें कोड लिखेंगे ताकि हम हेडर के अंदर जो है वो स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो दे पाए। तो यहाँ पे मैं एक कांस्टेंट लेता हूँ इस तरीके से और इसको पास करेंगे रेक्ट। अब हमने यहाँ पे एक लूप क्रिएट करनी है फॉर ईच, हर एक ऑब्जेक्ट को यहाँ पे हम इटरेट करेंगे, एट्रीब्यूट ऑब्जेक्ट का नेम रखेंगे और यहाँ पे इफ स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे, if attribute dot represented element of kind equal to, अगर वो सेक्शन हेडर के इक्वल है तब हम यहाँ पे गार्ड स्टेटमेंट को यूज़ करेंगे, उसमें CollectionView डालेंगे, एल्स हम यहाँ पे इसको रिटर्न करेंगे। और अब हमने यहाँ पे कंटेंट ऑफसेट प्रॉपर्टी को यूज़ करना है ताकि स्ट्रेची इफेक्ट जो है वो हमारे पास यहाँ पे निकल के आ पाए। कंटेंट ऑफसेट के थ्रू उसकी वाई को पिक करेंगे और अब हमने यहाँ पे आ, फिर से इफ स्टेटमेंट यूज़ करनी है, कंटेंट ऑफसेट वाई अगर ज़ीरो से कम है तो इस तरीके से हमने विड्थ और हाइट जो है वो फाइंड आउट करनी है CollectionView के फ्रेम की विड्थ से। तो कोड एक दो बार आप यूज़ करेंगे तो आप जान पाएंगे कितना सिंपल ये कोड है और किस तरीके से ये वर्क करता है। Height minus content offset Y, और अब हम यहाँ पे एट्रीब्यूट का जो फ्रेम है उसको भी सेट करेंगे सी जी रेक्ट के थ्रू। यहाँ पे एक्सिस को पास करेंगे ज़ीरो, वाई इसको पास करेंगे कंटेंट ऑफसेट वाई, विड्थ इसको विड्थ पास करेंगे और हाइट इसको हाइट पास करेंगे इस तरीके से। अब हमने जहाँ पे आपकी ये वाला मेथड क्लोज होता है वहाँ पे हम एट्रीब्यूट्स को जो है वो यहाँ पे रिटर्न करेंगे। चलिए, तो ये हमारा जो मेथड है बिल्कुल रेडी है। ये वाला ओवरराइड जो हमने किया था लेआउट एट्रीब्यूट्स फॉर एलिमेंट्स वाला मेथड बिल्कुल रेडी है। और अब हमने एक और यहाँ पे जो है मेथड को जो है वो ओवरराइड करना है और यहाँ पे हम लिखेंगे should invalidate layout for bound change और इसको रिटर्न करना है हमने ट्रू। चलिए, और अब आप देख सकते हैं पूरे का पूरा जो हमने कस्टम क्लास जो क्रिएट की थी उसका कोड बिल्कुल रेडी है। वीडियो को आप यहाँ पे पॉज करके और फिर यहाँ पे पॉज करके इसकी जो कोडिंग है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हमने इसी फ्लो लेआउट को यूज़ करना है अपने CollectionView के साथ, तो वो हम कैसे यूज़ करेंगे उसके लिए यहाँ पे हम एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे। जो क्लास हमने कस्टम क्रिएट की थी उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे इस तरीके से फ्लो लेआउट नाम का, और यहाँ पे लिखेंगे my CollectionView flow layout, blank object होगा। अब हमने इसकी प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो सेट करनी है। पहले तो हम स्क्रॉल डायरेक्शन करेंगे वर्टिकल। अब हम यहाँ पे आइटम साइज जो है इसकी प्रॉपर्टी है उसको सेट करेंगे और यहाँ पे सीजी साइज के थ्रू जो है वैल्यू इसको जो है वो पास करेंगे और इसको हमने पास करनी है विड्थ 100, हाइट भी 100। चलिए, अब हमने इसकी जो है एक और प्रॉपर्टी है मिनिमम लाइन स्पेसिंग, इसको भी हमने सेट करना है यहाँ पे 1.0। तो ये कुछ डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमें यहाँ पे आ, सेट करनी पड़ेंगी। आप चाहें तो इन प्रॉपर्टीज़ के बारे में और भी डिटेल में जान सकते हैं गूगल पे सर्च करके। My CollectionView dot CollectionView flow layout equal to flow layout, इस तरीके से। तो ये देखिए हमने यहाँ पे भी जो कॉन्फ़िगरेशन है वो कर दी है। अब हमने अपना जो CollectionView वाला जो इम्प्लीमेंटेशन वाले जो मेथड्स हैं या फिर कह सकते हो प्रोटोकॉल्स हैं उनको यूज़ करना है और उनको यूज़ करके यहाँ पे हम कोडिंग जो है वो करेंगे। चलिए नीचे हम चलते हैं यहाँ पे सबसे लास्ट में, और यहाँ पे अब हम तीन प्रोटोकॉल्स को यूज़ करेंगे, UICollectionView data source, UICollectionView delegate, UICollectionView delegate flow layout. इस तरीके से तीन प्रोटोकॉल्स को हमने यूज़ करना है। और आपको पता ही है जब भी आपने प्रोटोकॉल्स को यूज़ करना है तो उनको कंफर्म करने के लिए आपको उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ते हैं। तो मैं यहाँ पे जैसे ही फिक्स पे क्लिक करूँगा तो जो कंपलसरी मेथड्स हैं उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। आपने इनकी कोडिंग तो करनी ही करनी है, इनके अलावा अगर और भी आपको रिक्वायर्ड मेथड्स हैं प्रोटोकॉल के रिलेटेड तो उनको आप कोड कर सकते हैं। तो सबसे पहला CollectionView का मेथड है कि नंबर ऑफ आइटम्स जो है वो कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे वेब सीरीज़ की जो लिस्ट है उसकी काउंटिंग।
अब सेकंड जो मेथड है CollectionView का वो है सेल फॉर आइटम एट, कि हर एक सेल को हमने किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे कोड लिखेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे let set cell equal to my CollectionView dot dequeue, reusable cell जो है वो यूज़ करेंगे और यहाँ पे आइडेंटिफायर पास करेंगे सेल इंडेक्स पाथ और इसको हम टाइप कास्ट करेंगे my CollectionView cell class के थ्रू। अब हमने सेल की जो इमेज है वो सेट करनी है, मगर पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हमने सेल जो वर्ड है वो कहाँ से यूज़ किया। तो आपको मैं एक बार फिर से रिमाइंड करवा देता हूँ कि जब हमने CollectionView के अंदर सेल का आइडेंटिफायर सेट किया था तब हमने यहाँ पे जो नेम लिखा था वो लिखा था सेल। तो सेम नेम अब हमें जो है कोडिंग के अंदर भी जो है वो यूज़ करना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है सेल। अब हम इस सेल की जो इमेज है माई इमेज व्यू है उसको सेट करेंगे, उसकी इमेज प्रॉपर्टी को डेटा कहाँ से आएगा यूआई इमेज के नेम्ड पैरामीटर के थ्रू, और यहाँ पे वेब सीरीज लिस्ट वाली जो एरे है उसको यूज़ करेंगे इंडेक्स पार्ट डॉट रो, और यहाँ पे कौन सा एट्रीब्यूट वेब सीरीज इमेज। अब हम यहाँ पे करेंगे सेल की जो, अ, माई, अ, लेबल जो है उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को सेट करेंगे, वेब सीरीज लिस्ट में से डेटा आएगा और कौन सा एट्रीब्यूट होगा वेब सीरीज नेम। अब मैं आपको एक चीज़ और यहाँ पे दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने जो ओरिजिनल इमेज, यहाँ पे जो हमारी एग्जांपल है उसके अंदर हमने इमेज का जो कॉर्नर है उसको राउंड किया हुआ है और यहाँ पे हर एक सेल के चारों कॉर्नर पे हमने एक बॉर्डर जो है ब्लैक कलर का वो डिस्प्ले करवाया हुआ है। तो उसके लिए यहाँ पे कोडिंग लिखेंगे let cell dot layer dot border की जो कलर है वो हम यहाँ पे यूआई कलर के थ्रू सेट करेंगे। ग्रे कलर आप कोई भी कलर ले सकते हैं, यहाँ पे सीजी कलर में कन्वर्ट करेंगे। सेल डॉट लेयर डॉट उसकी जो बॉर्डर की विड्थ है वो यहाँ पे डिफाइन करेंगे वन। अब हमने इमेज के जो कॉर्नर्स हैं वो राउंड करने हैं, तो यहाँ पे my image dot layer dot corner radius और यहाँ पे वैल्यू आप कम या ज़्यादा दे सकते हैं, मैं ट्वेंटी दे रहा हूँ, और रिटर्न करेंगे सेल को। तो चलिए ये वाला मेथड भी जो है वो हमारा बिल्कुल रेडी है। आप चाहें तो वीडियो को यहाँ पे पॉज करके इसकी कोडिंग जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं। अब हम एक मेथड और यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे हेडर का साइज सेट करने के लिए। तो रेफरेंस यहाँ पे size for header in section, इस तरीके का पैरामीटर वाला जो मेथड है वो CollectionView का उसको इम्प्लीमेंट करेंगे और यहाँ पे रिटर्न करेंगे हम सी जी साइज़ और यहाँ पे विड्थ और हाइट हमने प्रोवाइड करनी है। विड्थ जाएगी माई CollectionView के फ्रेम के साइज़ की विड्थ के अकॉर्डिंगली।
और हाइट हमने डायरेक्टली 250 जो है <clears throat> स्टैटिक वैल्यू जो है वो प्रोवाइड करनी है। अब एग्जाम्पल के अंदर देख सकते हैं कि हर एक रो में मैंने दो कॉलम्स जो है वो डिस्प्ले करवाए हुए हैं और दोनों कॉलम की जो विड्थ है वो सेम है। तो विड्थ को सेम करने के लिए हम यहाँ पे एक मेथड इंप्लीमेंट करेंगे, साइज फॉर आइटम। इस तरीके का लिखने की कोशिश करनी है और यहाँ पे एंटर प्रेस करना है तो मेथड का जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे लेट साइज इक्वल टू, और यहाँ पे लिखेंगे CollectionView डॉट उसका फ्रेम, उसका साइज, उसकी विड्थ और पैडिंग के लिए माइनस टेन करेंगे और दो कॉलम्स में डिवाइड करने के लिए दो के साथ डिवाइड करेंगे। अगर तीन कॉलम्स में डिवाइड करना चाहते हैं तो तीन के साथ डिवाइड करेंगे और यहाँ पे रिटर्न करेंगे सी जी साइज़ और यहाँ पे हमने विड्थ देनी है साइज़ के इक्वल और हाइट फिर से 250 जो हमारी स्टैटिक वैल्यू थी, 250 नहीं 200 आपने करनी है क्योंकि सेल की हाइट मैंने 200 ली थी। तो चलिए ये भी मेथड जो है वो हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब हमारे पास लास्ट मेथड जो बचा है वो है सप्लीमेंट्री व्यू। कहने का मतलब हेडर को डिस्प्ले करवाने के लिए यहाँ पे व्यू फॉर सप्लीमेंट्री इस तरीके से लिखने की कोशिश करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे, हमारा जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। अब हमने यहाँ पे लिखना है लेट हेडर व्यू, एक कांस्टेंट लेंगे, वैल्यू कहाँ से आएगी, CollectionView का D Q reusable supplementary view वाला मेथड कॉल करेंगे और यहाँ पे इसको फॉर काइंड जो है वो यहाँ पे पास करेंगे। इसको ऑफ काइंड में हम पास करेंगे U I CollectionView dot element kind section header के लिए आइडेंटिफायर में हम लिखेंगे हेडर व्यू और फॉर में हम यहाँ पे लिखेंगे इंडेक्स पाथ और इसको टाइप कास्ट करेंगे इस तरीके से स्ट्रेची जो हमारी क्लास हमने क्रिएट की थी उसके थ्रू। और आप चाहें तो यहाँ पे आपको मैं बता देता हूँ ये आइडेंटिफायर हमने कहाँ से यूज़ किया, तो आप देख सकते हैं मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जो हमारा यहाँ पे सेक्शन हेडर था उसमें हमने आइडेंटिफायर का नेम लिखा था हेडर व्यू, तो सेम नेम हमने भी यहाँ पे जो है वो यूज़ किया है कोडिंग के अंदर। अब हमने यहाँ पे नेक्स्ट कोड जो लिखना है वो लिखना है आ, हेडर व्यू के अंदर जो उसकी माई स्ट्रेची इमेज थी उसकी इमेज को सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, यूआई इमेज से आएगा। इसको नेम्ड पैरामीटर के थ्रू इमेज का जो नेम है वो पास करेंगे बैनर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से बैनर जो है वो यहाँ पे इमेज का नेम रखा हुआ है बैनर, तो सेम नेम मैंने यहाँ पे इसको पास करना है। और अब हमने इस हेडर को यहाँ पे रिटर्न करना है, हेडर व्यू को। और लास्ट में इफ़ अगर स्टेटमेंट नहीं चलती तो यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे UICollectionView, UI collection reusable view, इसका एक ब्लैंक ऑब्जेक्ट जो है वो इसको पास करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे कोडिंग हमारी बिल्कुल रेडी है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस भी हमारा जो है वो रेडी है। अब हम इस एप्लीकेशन को एक बार रन करके टेस्ट करते हैं क्या ये प्रॉपरली वर्क कर पाती है। तो मैं यहाँ पे इसको रन कर देता हूँ। आप देख सकते हैं एप्लीकेशन जो है वो मेरी बिल्ड हो रही है और यहाँ पे बिल्ड जो है वो सक्सीड हो चुका है। और अब इसकी आउटपुट देखते हैं किस तरीके से निकल के आती है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्टली ग्रिड व्यू के अंदर जो डेटा है वो डिस्प्ले हो चुका है। अब हम स्ट्रेची इफेक्ट देखते हैं क्या वो निकल के आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्ट्रेची इफेक्ट भी बिल्कुल परफेक्टली जो है वो निकल के आ रहा है यहाँ पे। तो यही थी हमारी आज की एग्जाम्पल कि ये एग्जाम्पल हमने किस तरीके से जो है वो रेडी करनी है। अगर आप चाहें तो इसको और भी ऊपर तक लेके जा सकते हैं हेडर को, तो उसको मैं जो सेटिंग है वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आ, इस इमेज को सिलेक्ट कीजिए, या फिर इस CollectionView को सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे देख लेते हैं किस तरीके से जो है वो वर्क कर रहा है। तो यहाँ पे मैं ज़ीरो एंटर करके देख लेता हूँ। तो एक बार जो है CollectionView का जो टॉप है उसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ पे और फिर से ऐड करता हूँ यहाँ पे CollectionView को सिलेक्ट करके। यहाँ पे जो है व्यू को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे ज़ीरो करके इसको ऐड करूँगा एज ए कंस्ट्रेंट। तो चलिए इसको मैं सेव करता हूँ। अब इसको मैं रन करके आपको दिखाता हूँ क्या डिफरेंस है जो वो है जो है यहाँ पे निकल के आया। तो अब आप देख पाएंगे कि मेरा जो हेडर था वो बिल्कुल स्क्रीन को कवर अप कर चुका है और स्ट्रेची इफेक्ट भी जो है वो यहाँ पे आ चुका है। तो फ्रेंड्स Students, अगर आपको आज के एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि कैसे हमने Stretchy Header को CollectionView के अंदर जो है वो इम्प्लीमेंट करना है, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर और भी videos हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, Bell icon को प्रेस कीजिए ताकि जैसे हम कोई नई वीडियो अपलोड करें तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहुंच पाए। चैनल के साथ बने रहिए, videos देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए। Thanks friends for watching our videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक बाय बाय।